नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आज हम आपके लिए DHIELI POLICE PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन पेपर लेके आए हैं। हम आज इसमें 20 प्रश्नों को इंक्लूड किया है जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है और टफ भी है। ये प्रश्न पिछली एग्ज़ाम DHIELI POLICE में पूछे गए थे। दोस्तों, आप इन प्रश्नों के आधार पर ये जान सकते हो कि आने वाले एग्ज़ाम DHIELI POLICE में भी कितने टफ क्वेश्चन आने वाले हैं, जिससे आप इस तरह से प्रिपरेशन कर सकते हो कि आने वाले एग्ज़ाम को भी क्लियर कर सके। पिछले साल बहुत ही टफ पेपर आया था, तो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, तो इनको ज़रूर देख लीजिए। भी आ, दोस्तों, हम इसको शुरू करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम और भी वीडियो लाए तो उसका आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो thank you. चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों आज का, रियंद बांध कौन से राज्य में स्थित है? तो रियंद बांध है जो कि किस राज्य में स्थित है मेरे प्यारे साथियों? तो इसका आंसर है दोस्तों उत्तर प्रदेश। इसका आंसर उत्तर प्रदेश है। रियंद बांध कौन से राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश में, जो कि पिछले साल ये एग्जाम में पूछा गया था। अगला देख लेते हैं, विश्व की पहली महिला शासनाध्यक्ष किसे चुना गया था? तो कौन सी महिला थी मेरे प्यारे साथियों जिसको सबसे पहले शासनाध्यक्ष चुना गया था? तो ये चुना गया था श्रीमाओ भंडार के नायके, जो कि श्रीलंका की प्रधानमंत्री थी। और इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री थी और श्री श्रीमाओ भंडार के नायके यहाँ पर श्रीलंका की प्रधानमंत्री थी। अगला देखते हैं, यदि DHIELI POLICE एक कोड में आठ दस चौदह सॉरी चौबीस सोलह अठारह बत्तीस तीस चौबीस छः दस लिखा जाता है, तो उसी कोड में छः दो बत्तीस अठारह चालीस दो चौबीस और अड़तीस को किस शब्द के स्थान पर लिखा जा सकता है? तो ये कोड दे रखा है, DHIELI POLICE का कोड है ये निचला वाला, और छः दो बत्तीस इससे शुरू होने वाला, इसको किस में लिखेंगे? तो यहाँ पर डी लिखा जा रहा है आर से, यानी कि डबल डी चार पे आता है तो डबल लिखा जा रहा है आर से। उसी तरह से आप छः को ध्यान दे लेते हैं, तीन यानी कि सी, सी तीन पे होता है तो सी सब में इंक्लूड है कि सी तीन पे होता है, ए बी सी, तो डबल कर ले तो छः हो जाएंगे। उसके आधार पर ही ए को हम डबल करेंगे तो दो हो जाएंगे, तो दो को ए से लिखा जाता है। उसके बाद हम बत्तीस पे तो सोलह पे क्या लिखा जाएगा, इसके हिसाब से हम जान लेते हैं कि तेरह पे तो एम है, चौदह पे एन, पंद्रह पे ओ, सोलह पे एन, पी, सॉरी पी, तो यहाँ पर इसका आंसर सी हो जाएगा। आई नाइन पे आता है इसलिए डबल कर लो इसको अठारह हो जाएगा। टी आता है ट्वेंटी यानी बीस पे आता है तो इसको डबल कर लो चालीस, वही ये एक पे आता है दो हो जाएगा। एल आएगा बारह पे और जिसका डबल होके चौबीस हो जाएगा। उसके आधार पर यहाँ पर एस उन्नीस पे आता है तो इसका डबल हो जाएगा अड़तीस। तो इसके आधार पर ये आंसर सही है बी वाला, आपके लिए इम्पोर्टेंट है, इस तरह के प्रश्न पूछे गए थे। अगला देखते हैं, ट्रेन टू पाकिस्तान व सूटेबल बॉय दोनों किताब के लेखक कौन है? तो इसका आंसर है दोस्तों इनमें से कोई नहीं, यानी कि तीनों नहीं थे। ये प्रश्न पूछा गया था उस टाइम पे, जिसमें से ये प्रश्न पूछा गया था कि ट्रेन टू पाकिस्तान व ए सूटेबल बॉय दोनों किताबों के लेखक कौन थे, तो इनमें से कोई नहीं, ये आंसर दिया गया था। और आप इसका आंसर जानना चाहते हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ, कमेंट हम बता देंगे आपको कि इसका आंसर क्या है। अगला देखते हैं, जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो जम्मू एंड कश्मीर जिसको यूनियन टेरिटरी के रूप में बदल दिया गया है, तो इसकी राजधानी श्रीनगर कौन सी नदी के किनारे बसा गया है? तो इसका आंसर है दोस्तों यहाँ पर झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है Jammu and Kashmir union territory. अगला देखते हैं, वर्ष 2000 में लागू, यानी ये 2000 का क्वेश्चन पूछा गया था, वर्ष 2000 में लागू मेकोंग गंगा योजना क्या है? तो ये प्रश्न पूछा गया था, मेकोंग गंगा योजना। दोस्तों आपको यकीन नहीं आ रहा तो आप जरूर जरूर यहाँ पर DHIELI POLICE के किसी भी पेपर में देख सकते हो, ये क्वेश्चन आए थे तो वहाँ से हमने इसको लिए हैं, आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ज़रूर देख लीजिए। इसका आंसर है भारत के अपनी पड़ोसी यानी पूर्वी पड़ोसी देशों से पर्यटक, शिक्षा, परिवहन आदि पर समझौता करना। इसका आंसर ये है 2000 में लागू मेकोंग गंगा योजना के तहत भारत के अपने पूर्वी पड़ोसी देशों से पर्यटक, शिक्षा, परिवहन आदि पर समझौता किया गया था 2000 के तहत। अगला देखते हैं, अंतर्दहन इंजन में कौन सा उपकरण वायु व पेट्रोल या गैस से को मिलाता है? तो कौन मिलाता है? इसका आंसर है कार्बोरेटर। कार्बोरेटर यहाँ पर ऑक्सीजन और पेट्रोल को मिला देता है, जिसके आधार पर ज्वलनशील उत्पन्न होती है अंतर्दहन इंजन में। अगला देखते हैं, भारत का स्थायी अनुसंधान केंद्र दक्षिणी गंगोत्री कहाँ है? तो भारत में दक्षिणी गंगोत्री गंगोत्री कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है, ये भारत के अंदर नहीं है, ये है अंटार्कटिका के अंदर। वहाँ पर भारत के तीन शोध, तीन शोध अनुसंधान केंद्र है। एक, एक का नाम है दक्षिणी गंगोत्री, मैत्री, और तीसरे का नाम है तीसरे का आप हम कमेंट करके आप ज़रूर बताएं, मैं आपको कमेंट में ज़रूर बता दूंगा। अगला देखते हैं, कंप्यूटर के लिए आईसी चिप आमतौर पर किस वस्तु से बनाई जाती है? तो कौन सी वस्तु से बनाई जाती है कंप्यूटर में आईसी चिप? इसका आंसर है सिलिकॉन से। तो सिलिकॉन से बनाई जाती है आईसी चिप। अगला देखते हैं, सिकंदर महान सिकंदर महान ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया था? तो सिकंदर ने, जिसको यहाँ पर सिकंदर महान के नाम से संबोधित किया गया है, तो उसने भारत पर आक्रमण कब किया था? इसका आंसर है 326 बीसी ईसा पूर्व में, यानी 326 बीसी में यहाँ पर भारत पर आक्रमण किया था झेलम नदी के किनारे। अगला देखते हैं, तापमान की ऐसा एक मात्रक क्या है? तो तापमान के ऐसा एक मात्रक क्या है मेरे प्यारे साथियों? इसका आंसर है डिग्री सेल्सियस। तापमान का ऐसा मात्रक डिग्री सेल्सियस है। अगला देखते हैं, तीनों शेरों के हमारे राष्ट्रीय प्रतीक के नीचे सत्यमेव जयते लिखा है, सत्यमेव जयते किस ग्रंथ से लिया गया है? तो इसका आंसर है दोस्तों मुंडक उपनिषद, मुंडक उपनिषद से लिया गया है। और ऋग्वेद एक वेद है जो तीन वेदों से अलग है। अगला देखते हैं, प्रसिद्ध काव्य गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो इसका आंसर है दोस्तों जयदेव। जयदेव प्रसिद्ध गीत गीत गोविंद के रचयिता है काव्य के। अगला देखते हैं, रक्त का कौन सा घटक रक्त को स्कंदन में सहायक है? तो इसका आंसर है दोस्तों प्लेटलेट। प्लेटलेट यहाँ पर रक्त में स्कंदन के सहायक करता है। अगला देखते हैं, विश्व का सबसे विशाल वन कहाँ है? तो दोस्तों विश्व का सबसे विशाल वन यहाँ पर ब्राजील में है। इम्पोर्टेंट आपके लिए, देख लीजिए। अगला देखते हैं, पृथ्वी पर सबसे छोटा जीवित पशु किसे माना गया है? तो इसका आंसर है दोस्तों पिग्मी मार्मोसेट को माना गया है यहाँ पर सबसे छोटा जीवित पशु। अगला देखते हैं, इनमें से कौन सा ग्रह सूर्य के परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करता है? तो कौन सा ग्रह है जो पूर्व से पश्चिम की ओर करता है? तो इसका आंसर है यूरेनस। इसके अलावा यहाँ पर शुक्र ग्रह भी पूर्व से पश्चिम की ओर यहाँ पर उसके भ्रमण करता है, यानी परिक्रमा करता है। अगला देखते हैं, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो दोस्तों विश्व का सबसे यानी दूसरा सबसे बड़ा द्वीप समूह न्यू गिनी है। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगला देखते हैं, विश्व पर विश्व पर विशालतम जीवित पक्षियों में से सबसे भारी कौन सा है? तो इसका आंसर है शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग सबसे बड़ा पक्षी है और भारी भी सबसे बड़ा, सबसे भारी शुतुरमुर्ग है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 9 से अधिक रिएक्टर संकेत में भूकंप औसतन कितने वर्ष में पृथ्वी पर आता है? तो कितने वर्ष में आता है भूकंप?
यहाँ पर यह आता है पचास वर्ष में एक बार, इंपॉर्टेंट आपके लिए। अगला क्वेश्चन देख, तो दोस्तों ये थे बीस इंपॉर्टेंट DHIELI POLICE के क्वेश्चन पेपर। दोस्तों आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं और अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दे। Thank you. जय हिंद, जय भारत।